दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Crazy Gyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिस एप्लीकेशन को यूज करके अगर आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत है, तो इस एप्लीकेशन को यूज करके आप पता कर सकते हैं कि आपके इस हार्डवेयर में ये प्रॉब्लम है, इस सॉफ्टवेयर में ये दिक्कत है, आप पता भी कर सकते हैं। साथ ही में उस प्रॉब्लम को आप इस एप्लीकेशन को यूज करके ठीक भी कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम है, आपका फ़ोन चलते चलते मतलब बंद हो जाता है या फिर काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, हैंग हो जाता है, लैग हो जाता है, तो इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आप पता कर पाएंगे कि आपके इस सॉफ्टवेयर में, इस पार्ट में ये दिक्कत है और उसे आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करके ठीक भी कर सकते हैं। तो ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी एप्लीकेशन है, कहां से आप इसे डाउनलोड करेंगे, यूज़ कैसे करेंगे, सब कुछ अगर आप जानना चाहते हैं तो चलिए अब करते हैं स्टार्ट विदाउट एनी बकवास। तो सबसे पहले आप सभी को अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अब इस एप्लीकेशन का जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करके जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने इस एप्लीकेशन का ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप पता करना चाहते हैं कि आपके फ़ोन में क्या-क्या खराबी है, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको टेस्ट हार्डवेयर के ऊपर क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने आपके फ़ोन के जितने भी हार्डवेयर हैं सारे के सारे हार्डवेयर यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक एक ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको टेस्ट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कह रहा है कि यहाँ पर एक साउंड बज रही है, वो साउंड अगर आपको सुनाई दे रहा है तो यहाँ पर आपको राइट कर देना है, यानी ये चीज़ आपके फ़ोन का ठीक है। अगर यहाँ पर आप यहाँ पर लाइट सेंसर के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये जो लाइट सेंसर है वो यहाँ पर काम करना स्टार्ट कर देगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये भी काम कर रहा है, तो यहाँ पर आपको ठीक के ऊपर क्लिक कर देना है। इसी प्रकार से अगर आप फ्लैश लाइट के ऊपर क्लिक करते हैं और पीछे वाला जो फ्लैश लाइट अगर जल जाता है तो इसका मतलब आपका जो फ्लैश लाइट है वो सही है, तो यहाँ पर आपको टिक के निशान पर क्लिक कर देना है। इसी प्रकार से यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के सारे हार्डवेयर को यहाँ पर टेस्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में, अगर आपके फ़ोन में कुछ भी खराबी होती है और उसे अगर आप ठीक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन में चले जाना है और एप्लीकेशन में जाने के बाद यहाँ पर आप सभी को रिपेयर सिस्टम के ऊपर क्लिक कर देना है। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले ये आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है, चाहे आपने उसे डाउनलोड किया हो या फिर आपके फ़ोन में पहले से जो एप्लीकेशन होते हैं, सिस्टम एप्लीकेशन होते हैं, सभी को ये स्कैन करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके फ़ोन को ये रिपेयर करना स्टार्ट कर देगा, यानी आपके फ़ोन के जो सिस्टम एंड्रॉयड है उसे रिपेयर करेगा। आपका फ़ोन जब ऑन ऑफ होता है, ऑन ऑफ के दौरान हैंग हो जाता है, लैग हो जाता है, उसे भी रिपेयर कर देगा। आपके फ़ोन में जो भी फालतू के फाइल हैं उसे भी रिपेयर कर देगा। और अगर आपके फ़ोन में रैम की दिक्कत है तो उसे भी ये सही कर देगा, यानी अगर आपका फ़ोन हैंग हो जाता है, लैग हो जाता है तो उसे भी यहाँ पर ये सही कर देगा। इसको स्कैन करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एक करके सब कुछ स्कैन होगा, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्कैन है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है और मेरे फोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ नहीं आया। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन मिलेगा एम्प्टी फोल्डर का, ठीक है। इसके ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको क्लीन कर देना है। अब दोस्तों अगर आपके फोन में कोई भी एम्प्टी फोल्डर होगा, जो फालतू में फोल्डर आपके फोन में पड़े होते हैं, जो आपके फोन का स्टोरेज बेकार में यूज करते हैं, उसे यहाँ पर आपको स्कैन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से स्कैन करना स्टार्ट कर देता है।
आपके फाइल मैनेजर को पूरी तरीके से स्कैन करेगा, अंदर से स्कैन करेगा और जो भी आपके फ़ोन में एम्प्टी फोल्डर होते हैं, जो आपके मतलब फ़ोन स्टोरेज को बेकार में ही भरे होते हैं, उसको ये पूरी तरह से क्लीन कर देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको एक तीसरा ऑप्शन मिलेगा सेफ्टी का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको स्कैन नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप स्कैन नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके फोन में जिस भी एप्लीकेशन में वायरस होगा या फिर जो भी एप्लीकेशन आपके फोन के लिए रिस्की होंगे, डेंजरस होंगे, उन सभी एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पर आपको बता देगा। तो जैसे आप देख सकते हैं ऊपर के तीन एप्लीकेशन में यहाँ पर वायरस है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर इन एप्लीकेशन को अपने फ़ोन से आपको अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है, ताकि आपके फ़ोन से जो भी वायरस है वो भी डिलीट हो जाए। तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके अगर आपके फ़ोन में कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है, तो भी आप पता कर सकते हैं। साथ ही में अपने फ़ोन में वायरस का भी पता कर सकते हैं और अपने फ़ोन के स्टोरेज को जो फालतू में मतलब एप्लीकेशन आपके स्टोरेज को भर लेती हैं उन्हें भी खाली कर सकते हैं। तो काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है, एक बार आपसे डाउनलोड करके देखिए, आपके ये एप्लीकेशन काफ़ी काम आएगा। Thank you.